भारत रत्न लाल बहादुर शास्त्री की ईमानदारी, सादगी और विचारों की आज देश को आवश्यकता है। वे युवाओं के रोल मॉडल थे। यह उद्गार एयर कंडीशनिंग कंपनी के प्रबंध निदेशक कंवलजीत जावा ने मांडा स्थित लाल बहादुर शास्त्री पॉलिटेक्निक के प्रांगण में उनकी प्रतिमा अनावरण के मौके पर कही। उन्होंने कहा कि राजनीति में गिरते मूल्यों और नैतिक को बचाने के लिए शास्त्री के स्थापित आदर्शों को हमें अपनाना होगा।
लाल बहादुर शास्त्री जी का विजन था, वो एक ह्यूमैनिटेरियन तो थे ही थे, और उस टाइम पे जो उनका विजन था जय जवान जय किसान, आज देखिए कितना वो इम्प्लीमेंट हो रहा है। तो मैं इस एसोसिएशन के साथ में 2001 से जुड़ा हुआ हूँ एंड मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैं आज मांडा भी आ सका हूँ। मैं वैसे बरेली जा चुका हूँ, लाल बहादुर शास्त्री, वहाँ भी मैं इनके गवर्निंग बोर्ड पे हूँ दिल्ली में। पर जो यहाँ आके मैंने देखा, जज्बा जो देखा स्टूडेंट्स का और जो उनका कॉन्सेप्ट जो उन्होंने कंसीव किया हुआ था, जो आगे सुनील जी चला रहे हैं या अनिल जी चला रहे हैं, इसको देख के मुझे बहुत खुशी हुई है। और मुझे एक और बड़ी अच्छी उपलब्धि लगी है, जो कि आज जिस हिसाब से हिंदुस्तान में ग्रोथ हो रही है मैन्युफैक्चरिंग की, एक तरफ तो मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ हो रही है, दूसरी तरफ लोगों को जॉब नहीं मिलती है और कंपनीज़ के लिए ये होता है कि भाई अच्छे लोग कहाँ से मिलें जो काम करने वाले हों। तो मुझे ये लगा है यहाँ आने के बाद दैट कि हमें अच्छे लोग मिल सकते हैं यहाँ से जो सीखे हुए हैं यहाँ। और मैं ये भी बोल के जा रहा हूँ यहाँ पे कि हम अपना एक सेंटर ऑफ एक्सेलेंस भी यहाँ खोलने वाले हैं। वो सेंटर ऑफ एक्सेलेंस हमने 24 खोले हुए हैं हिंदुस्तान में डाइकिन कंपनी ने। और पहला हमने खोला था YMCA में, दूसरा हमने खोला था बॉम्बे में डॉन बॉस्को में, लॉयला कॉलेज में। तो हिंदुस्तान के सब मेट्रोज़ और मिनी मेट्रोज़ में खोले हुए हैं। अब मांडा देख के मुझे ये लग रहा है कि यहाँ पे भी एक खोलना चाहिए, ताकि उन बच्चों को जो है पता चले कि डाइकिन क्या कंपनी है। डाइकिन आज वर्ल्ड की नंबर 1 कंपनी है, इंडिया की भी नंबर 1 कंपनी हो गई है। तो इनको जब पता चलेगा तो ये उत्साहित होंगे और ऐसे ऐसे अच्छे प्रोजेक्ट देख के, मैंने एग्जीबिशन में भी अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट देखे हैं और लड़के बहुत मेहनती हैं और मेहनत से काम कर रहे हैं। मेरी इनको शुभकामनाओं और मैं मैनेजमेंट को भी एक बहुत बधाई देना चाहता हूँ कि वो जो है लाल बहादुर शास्त्री जी का जो हालांकि सिर्फ 1.5 साल ही हमारे प्रधानमंत्री रहे, बट उनके विजन को जो आगे फैमिली शास्त्री ले जा रही है और इस मैनेजमेंट के साथ में ले जा रही है, वो सब बहुत बड़े बधाई के पात्र हैं।
पूर्व केंद्रीय मंत्री अनिल शास्त्री ने कहा कि यहां और सुदूरवर्ती क्षेत्रों में युवाओं को सस्ती व नई तकनीकी शिक्षा प्रदान कराने के पूज्य पिता के उद्देश्यों को संस्थान पूरा करने में कृत संकल्प है।
देश को नारा दिया था जय जवान जय किसान का। उस समय देश की स्थिति एक डिफरेंट थी, एक अलग थी, और आज की तारीख में आज देश की स्थिति राजनीतिक स्थिति को देखते हुए थोड़ा अलग हो रही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि यदि अगर बाबूजी आज जिंदा होते तो अपने इस नारे जय जवान जय किसान में वो अवश्य जय इंसान जोड़ते और चाहते कि इंसानियत सही तरीके से हरियाली लाए। हरियाली उनका नारा था कि उनके जय जवान जय किसान का, तो हरियाली लाए और देश में हरियाली जब फैलेगी तो अवश्य जय इंसान मजबूती से आगे बढ़ सकेगा। मैं ये कहूँगा कि आज की आवश्यकता इस देश को आगे बढ़ाने की यही है कि हम जितना विकास शिक्षा के क्षेत्र में कर सकें और ख़ास तौर से टेक्निकल एजुकेशन में, क्योंकि वो एक रास्ता दिखाता है लोगों को अपने पैरों पर खड़े होने का। और टेक्निकल एजुकेशन जो शिक्षा है वो इस समय देश में इस तरह से नहीं बढ़ाई जा रही है जैसे बढ़ानी चाहिए। और मुझे अच्छा लगता है ये कहते हुए आप लोगों से कि लाल बहादुर शास्त्री पॉलिटेक्निक ने एक नया रास्ता दिखाया है। यहाँ पर हैं, ITI भी है, पॉलिटेक्निक भी है, लेकिन जिस उद्देश्य से लाल बहादुर शास्त्री पॉलिटेक्निक कार्य कर रहा है, मुझे पूरा विश्वास है कि आगे आने वाले समय में एक नहीं कई लाल बहादुर शास्त्री इस देश में पैदा होंगे।
संस्था के अध्यक्ष एवं प्रदेश के पूर्व मंत्री सुनील शास्त्री ने बताया कि पॉलिटेक्निक के छात्र देश की बड़ी कंपनियों में ऊंचे ओहदों पर कार्य कर रहे हैं।
देखिए, लाल बहादुर शास्त्री पॉलिटेक्निक की स्थापना आज से 10 वर्ष पहले हुई थी, तो एक तो 10 वर्ष के पूरे हुए, तो उस उपलक्ष्य में ये कार्यक्रम आयोजित किया गया। साथ ही एक बहुत बड़ा आज एक दिन ये रहा कि लाल बहादुर शास्त्री जी की प्रतिमा का अनावरण आज यहाँ हुआ। डाइकन के अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री कंवर जी जावर ने यहाँ पे किया। और तीसरा ये कि यहाँ पे जिन बच्चों ने अच्छी पढ़ाई की है, जो फर्स्ट आए हैं, उनको अवार्ड दिया गया, कैश अवार्ड दिया गया, पैसा दिया गया। और साथ ही यहाँ पे बच्चों ने प्रोजेक्ट बनाया, उन प्रोजेक्ट के लिए भी उनको प्राइज़ जज रखे गए थे, उनको प्राइज़ दिया गया। और जो मुख्य कार्यक्रम रहा वो ये रहा कि शास्त्री जी की प्रतिमा का अनावरण। एक इस प्रतिमा को बम्बई के एक मूर्तिकार हैं यावलकर, उन्होंने इसको बनाया, मुंबई से आई है। तो मुख्य कार्यक्रम यही रहा और इसका मैं पूरा श्रेय देता हूँ यहाँ के छात्र छात्राओं को, यहाँ के टीचरों को और जो यहाँ के प्रधानाचार्य हैं डॉक्टर AK Singh को, जिन्होंने इस कार्यक्रम को सफल करने के लिए अपने पूरी कटिबद्धता का परिचय दिया।
इस अवसर पर संस्थान के स्थापना दिवस पर छात्रों ने रंगारंग कार्यक्रम प्रस्तुत किया। साथ ही साथ पॉलिटेक्निक में प्रथम स्थान पाने वाले छात्र छात्राओं को 5000 रुपए नकद पुरस्कार एवं स्मृति चिन्ह भेंट किया गया। प्राचार्य AK Singh ने अतिथियों को स्मृति चिन्ह भेंट किया।
की तरफ से दिया जा रहा है।
विधायक संदीप पटेल, APS Gandhi, Vibhakar Shastri, पूर्व मंत्री आदर्श शास्त्री, लगन शास्त्री, मदित शास्त्री, किशोर वार्ष्णेय आदि मौजूद रहे।
सर के नेतृत्व।